बंगलवार को भारतिय पैलेट फेडरेशन के सच्यू कैप्टन सेस रांदवा ने रन्ने 34 पर निशाना सात्यों वे बयान जारी किया है उन्होंने फिल्म को लेकर आपती जताई है और फिल्म के सची घटना पर अधारित होने के दावे को जूठा करार दिया है अजय दोगन की हाली में रिलिज होई फिल्म रन्ने 34 को लेकर दावा किया था कि फिल्म सची घटना पर अधारित है जो सफर के दौरान प्लेन में हुए हादसे के इर्द गिर्द घुमती है फिल्म को लेकर अब भारतिय पैलेट फेडरेशन ने आपती जताई है और फिल्म क सची घटना पर अधारित होने की दावे को जूटा करार दिया है मंगलबार को भारतिय पैलेट फेडरेशन के सच्चिव कैप्टन सी एस रांधवा ने रन्वे 34 पर निशाना सातर हुए बयान जारी किया है निज एजनसी ए एनाई के रिपोर्ट के अनुशार बयान में कह गया है कि फिल्म में यरलाइन पैलेटों के पेशे को अवास्तिविक रूप से दिखाया गया है और इसे यात्रह करने वालों यात्रियों के मन में आशांकाय पैदा हो सकती है काप्टन रांद्वा ने फिल्म की तारीब करते हुए आगे कहा फिल्म ने हम सभी को एंटेटेन किया और हम फिल्म के निर्देशक के आर्टिस्टिक अप्रोच की सराहना और समान करते हैं एक रोमांचक कहानी को यरलाइन पैलेटों के असाधरन काम की सची घटना से नहीं जोड़ना चाहिए जो सेप्टी की जिम्यदारी के साथ एक दिन में हजारों यात्राय करते हैं ओभी बिना किसी घटना और मजाक के इसके साथ ही फेडरेशन ने फिल्म के एक सची घटना पर अधारित होने के दावे को खारिज कर दिया है पत्र में आगे कहा गया ए दोहराया जाता है कि फिल्म में दिखाये गए किरदार हमारे प्रोफेशन को सटिक रूप से नहीं बया करते हैं और हमारे इंडर्सी इस तरह के बेवहार और धुम्रपान को लेकर जीरो टॉलरेंस निती रखती है हमारे पाइलेट, करमचारी, एविवेशन, रेगुलेटर और लोगो द्वारा हम पर किये गए बिश्वास को बनाया रखने के लिए प्रोफेशनलिजम के हाई रेस्टेंडर से बंदे होते हैं बदादे की रनवे 34 में अजय देगन ने आक्टिंग करने के अलावा इसे डारेक्ट भी किया है फिल्म में अजय देगन के अलावा अमिता बच्चन और रकुल पित सी भी मुख्य किरदारों में है फिल्म इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट्स करके जुरूर बताएं और भी ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें